हेलो स्थो मैं हुरुचत बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में दोस्तो यहाँ पर सीरियल गो मैं किसी के प्यार में के मेकरस ने सही के चौवान निवास में ग्रेंड वेलकम के तैयारियां अब जोरो शोरो से शुरू कर दी है यहाँ पर दोस्तो आने वाले एपिसूड के अंदर आपके लिए कई बड़े बड़े सप्राइजेज मौजूद है और आने वाले यह एपिसूड जो है वो आप सभी के लिए बहुत ही शानदार हो सकता है क्योंकि दोस्तो यहाँ पर विरार से जितनीय एक्सपेक्टेशन थी उतना तो वह हैरान और परिशान हमें नजर नहीं आया सही को देखने के बाद और पत्र लेखा से जितनी एक्सपेक्टेशन थी वो उतना ही रहा और मोहित ने तो काफी जादा ही डिसपॉइंट कर दिया लेकिन अब बात करते हैं चवान निवास की तो उनके जो रियक्शन है और रियक्शन के टाइम पर आसपास का जो महौल है वो बड़ा ही शांदार और बड़ा ही रंगीन और बड़ा ही धमाकेदार होने वाला है वेल सब कुछ डिटेल के अंदर बात करेंगे कि ये बड़ा जशनिकिस तरीके से होने वाला है अगर आप गुमे किसी के प्यार में एपिजोड एकदम गौर से देखते हैं तो आपको कुछ अट तक पता होगा इस बारे में लेकिन हम लोग जानेंगे डिटेल के अंदर तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जुडे देगे मिरे साथ और हाँ दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो लेका से शादी कर चुके हैं और मालदी जाने का प्लान मना रहा है यानि कि हानीमून ट्रिप पर खुच जाने की प्लानिक मना रहे हैं लेकिन वहां पर जकताब का हाथ पकड़ावा भी उन्हें अच्छा नहीं लगा और वो सई को बुरा बला सुना कर बड़े ही गुस्से में वहां से जाने की बात करने वाले है अब यहाँ पर पत्रे लेका सई को बताने आएगा कि भाई हमारा गाम तो हो गया है यहाँ पर हमें जाना होगा यहाँ से क्योंकि चमान निवास में भवानिक काकून ने बुलाया है कि तुम्हें आज ही कि आज फिर से लौटना है अब ऐसे में दोस्तों यहाँ पर सही जो है वो कहने वाली है कि विराड सर का वैसे ही पारा चड़ता रहता है और वो उट पटांग हरकत करते रहते हैं जिस कारण से उनका जो खून वो नहीं वो निकल जाता है और ऐसे में आप उनको अब ड्राइव करकर इतनी दूर सफर कर करके आप ले जा रहे हैं तो उनको काफी बड़ी प्राब्लम्स हो सकती है लेकिन यहाँ पर हमारे विराड भाय साब वैसे तो कई बार मिशन के दौरन इससे भी ज़्यादा हालत उनकी खराब हो जाती है तब भी सर्वाइव कर जाते हैं लेकिन इस बार ये कनकॉली से ना तो यहाँ पर पैनिक होने के बाद पत्र लेखा और विना है कि यह सब लोग मोहित सही को याद करने वाले हैं कि हमारे विराड दादक की हालत खराब हो गई यह करपया उसे बचाने आ जाई यह तो हमारी सही को आना ही आना पड़ेगा अब दोस्तों कुछ इसी तरीके से जैसा हम आपको बता आ रहा था पिछले ही एपिसोड में पिछले ही वीडियो में आप सबे को बताया है कि यहाँ पर सही और विराड की नाराज़ की दूर नहीं होगी अभी वो लोग एक दूसरे से पैच अप करकर चमान निवास नहीं जाने वाले हैं बलकि वो जाने वा नाधपूर तक का पूरा होने वाला है, और यहाँ पर सभी की ना मौसी के पास उन्हें चुड़ सकती थी और तो मन है कि सभी मीरी विटी, मीरी वीटी थिर विافнож है, वह क्यूला। चवान निवास में यानि कि All Over कहें तो सील की मेकरस ने अच्छा माहल तयार कर दिया आने वाला एपिसोड में आप सभी के लिए और यहाँ पर चवान निवास में दूसी तरफ जो है चवान निवास के हर एक लोग जशन के तयारिया कर रहे हैं कि हमारी फेवरेट बहू पत् जीत कर आया है भले उन्हें पता ही ना हो कि कनकॉली में उसके साथ हुआ क्या है और उनका बेटा ही उनसे कभी बड़े-बड़े सच चुपा रहा है कि घर की जो बेटी है घर की जो बहू है जिसे हश्मीनी कभी अपनी बेटी माना करती थी वह आज जिन्दा है और बार दादों को बोल देता हूँ तो यहां पर दोस्तों मुझे यह समझ में नहीं आया है कि आकरकार मोहित कि इस बात को लेकर नाराज हो रखा है सही से इसका रीजन मुझे तो समझ में नहीं आया I think CEO की makers को भी नहीं पता होगा कि उन्होंने मोहित के किरदार को सही से पर खतम करते हैं यहीं पर क्योंकि यहां पर मुहित ने जो कर दिया वो तो कर दिया हम बात कर लेते हैं चवान निवास में जाने के बाद दमाके तो यहां पर हो नहीं होने वाले हैं क्योंकि यहां पर दोस्तों हरीनी को बर्थड़े पार्टी में जाने से पूरी तरीकी से रोक दिया और भवानी काकूप पूरी तरीके से भरीनी के उपर अब तक अलक़ी फिल की लगाम लगाते वे नजर आ रही है लेकिन हरीनी तो हरीनी है वो भवानी काकूप की नाक के निचे से निकल जाने वाली है और उन्हें पता भी न Psalm चीजों के आई तिंक पूरे अपने लाइफ में नहीं देखा होगा और आप लोग को तो आदत हो की खेर देखने की चावान निवास की लड़ाई जगड़े और इसमें जो मसाला होता है तो वो ही यहाँ पर सही के लोटने के बाद होने वाला है क्योंकि यहाँ पर पूजा की आरती की थालियां लेकर जर्शन का माहौल सही के लिए बिलकुल भी नहीं है पत्रे लेखा और विराज के लिए है लेकिन जब दरवाजा खोलते ही सामने सही होने वाली है तो सब के बा बढ़ा बच जाने वाले हैं शकल के उपर और यहां पर चवान निवास का हर एक शक्स जूए अपने पैरों पर खड़ा तो है लेकिन वो लड़ करा जाने वाला है और पूरी तरीके से वो लोग हैरान होंगे कि भाई यह क्या हो गया है एक ऐसा शक्स है जिसे वो हमेशा के ले जा चुका मान चुके थे जिसका निधन वो समझ चुके थे वो आज उनके सामने खड़ा है और उनकी हालत बहुत खराब हो जाने वाली है यहाँ पर अश्वीनी से ले कर काफी भवाने काकू जैसे लोग जो हैं सही के ओपर गुस्ता करने वाले हैं लेकिन पत्र लेखा वन्चच को विनायक को खो दिया वैल विनायक को वो लोग अंदर भेज देंगे या क्या करेंगे वो इसके सामने दर ड्रामा नहीं करेंगे क्योंकि विनायक को नहीं मालूम है कि उसे गोध लिया गया था और वो पत्र लेखा और विराट का बेटा नहीं है ऐसे में दोस् तो और ये बाके के लोग जो है वो बिलकुल अलगी आपको रोल में देखने को मिलेंगे और शॉकिंग टुइस्ट आप के लिए यहाँ पर सबसे बड़ा यह हो सकता है कि यहाँ पर पत्र लेखा जो है वो यहाँ पर सभी का सपोर्ट करते वे आपको नजर आएगी भवारे काकु को अश्वीनी को सभी लोगों को वो कहते वे नजर आएगी काकु और बाकी लोग किस तरीके से सभी को टाने मारते हैं सभी को लेकर यह तो आप सभी को मालू है कि कैसा माहूल यहाँ पर होने वाला है हाला कि दोस्तों चवान निवास में रहते भी एक बड़ा सजवी उनके सामने आने वाला है कि सई सवी और कोई नहीं विराट की ही बेटी है सई की ही बेटी है और विराट जब उसे अलविदा कहे चुका था दोनों अलग हो चुके थे उसके बाद सवी का जनम हुआ था तो ऐसे भी दोस्तों चवान निवास में कहाने आने के बाद बड़ी ही धमाकेदार इस बार होने वाली है खास कर मैं तो उस वक्त के लिए एकसाइटीड हूँ बहुत जादा जब जशन का महौल होगा पत्रे लेखा और विडाट के लिए और सही यहां पर पहुंच कर सभी के बारा बजा देने वाले सबकी बैंड बजाने देने वाले वेल दोस्तों आप लोग कमेंट सेक्शन में बताई कि आप लोग कितने ज्यादा एकसाइटेड हैं इस एपिसोड को देखने के लिए और येस चैनल को सब्सक्राइब के बैल आइकुन को तबाना मत बूलेगा दोस्तों आपके ओपेनिन जो है वो डिरे इस्टाग्राम पर भी आप लोग शेयर कर सकते हैं लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है तो वहाँ पर आप मेंसेज में बात कर सकते हैं मुझसे जुड़ सकते हैं डायरेक्ट चैनल को सब्सक्राइब के बैल आइकुन को तबाना मत बूलेगा मैं मिलूँगा आप सबी रोगों से अगले वीडियो में जब तक के लिए थैंक्यी दोस्तों